अभी अभी आया पेंशन को लेकर सीएम का बड़ा फैसला, अब पेंशन लाभार्थियों को मिलेगी नौ हजार रुपये पेंशन। अगर आप भी एक पेंशन लाभार्थी हैं तो यह जानकारी आपके लिए बहुत ही महत्वपूर्ण होने वाली है, क्योंकि मुख्यमंत्री द्वारा हाल ही में पेंशन लाभार्थियों के लिए एक जबरदस्त फैसला लिया गया है, जिसके अंतर्गत अब पेंशन लाभार्थियों को पूरे नौ हजार रुपये पेंशन दी जाएगी। अब यह नौ हजार रुपये पेंशन किन पेंशन लाभार्थियों को मिलने वाली है, यह जानना बहुत जरूरी हो जाता है और कब से यह पेंशन मिलना शुरू होगी उसके लिए भी आपको जानकारी दी जाएगी। अगर आप भी एक पेंशन लाभार्थी हैं तो बने रहेगा हमारे साथ, अंत तक वीडियो को देखते रहेगा। तमाम जानकारी आपको इस वीडियो के माध्यम से दी जाएगी। वीडियो शुरू करने से पहले आपसे हमारा एक छोटा सा निवेदन है कि अगर आपने अभी तक वीडियो को लाइक नहीं किया तो वीडियो को लाइक कर दीजिए और ज़्यादा से ज़्यादा वीडियो को शेयर भी कर दीजिएगा। तो चलिए वीडियो को शुरू करते हैं और आपको तमाम जानकारी देते हैं। देखिए, हाल ही में पेंशन को लेकर मुख्यमंत्री द्वारा बड़ा फैसला लिया गया है, जिसके अंतर्गत पेंशन लाभार्थियों की बल्ले बल्ले हो गई है। इनकी नौ हजार रुपये पेंशन अब लाभार्थियों को देने का आदेश जारी कर दिया है। हालांकि काफ़ी पेंशन लाभार्थियों को काफ़ी लंबे समय से इंतजार था कि सरकार पेंशन में बढ़ोतरी कब करेगी, लेकिन अब वह इंतजार समाप्त हो चुका है। अब राज्य सरकार के किसी भी पेंशन और पारिवारिक पेंशन को नौ हजार रुपये से कम पेंशन नहीं दी जाएगी। जो पारिवारिक पेंशन का लाभ ले रहे हैं, पूरे नौ हजार रुपये पेंशन उनके अकाउंट में सरकार ट्रांसफर करेगी। सरकार की तरफ से पेंशन लाभार्थियों को यह जबरदस्त तोहफा जारी किया गया है। अब यह पेंशन किन पेंशन लाभार्थियों को मिलने वाली है, यह जानना जरूरी हो जाता है। आपसे हम निवेदन करते हैं कि अगर आपने अभी तक वीडियो को लाइक नहीं किया तो वीडियो को लाइक कर दीजिए और ज़्यादा से ज़्यादा वीडियो शेयर भी कर दीजिएगा। देखिए, शासन ने पेंशन व पारिवारिक पेंशन के संबंध में एक अहम आदेश जारी किया है, जिसके मुताबिक अब राज्य सरकार के किसी भी पेंशनर अथवा पारिवारिक पेंशनर को नौ हजार रुपये महीने से पेंशन राशि कम नहीं दी जाएगी। दोस्तों, कोषागारों को आदेश दिया गया है कि वे 1 जनवरी 2016 के आदेशों के मुताबिक पेंशनर और पारिवारिक पेंशनर को न्यूनतम नौ हजार रुपये पेंशन दिया जाना सुनिश्चित करें। अब दोस्तों, यह पेंशन किन लाभार्थियों को दी जा रही है? हालांकि इसकी घोषणा हो चुकी है कि पेंशन लाभार्थियों को नौ हजार रुपये पेंशन दी जाए, लेकिन यह पेंशन किन लाभार्थियों को मिलने वाली है तो उसके बारे में भी चलिए हम आपको जानकारी दे देते हैं। उससे पहले आपको कुछ महत्वपूर्ण जानकारी देना चाहेंगे। देखिए, इस आशय का शासनादेश मंगलवार को वित्त विभाग के विशेष सचिव नीलरतन कुमार जी की तरफ से जारी किया गया है। न्यूनतम पेंशन दिए जाने का यह आदेश जनवरी 2016 से प्रभारी मानी जाएगी। इस बीच जिन पेंशनरों को इससे कम धनराशि पेंशन के रूप में मिल रही है, उन्हें जनवरी 2016 से अब तक का एरियर भी दिया जाएगा। अब दोस्तों, जो सरकार द्वारा यह फैसला लिया गया है नौ हज़ार रुपये पेंशन देने का, यह उन पेंशन लाभार्थियों को दिया गया है। उन पेंशन लाभार्थियों के लिए सरकार ने घोषणा की है जो कर्मचारी हैं, जो रिटायर हो चुके हैं, उनके लिए सरकार ने यह फैसला लिया है। नौ हज़ार रुपये पेंशन हर महीने उन्हें दी जाएगी। अगर आपको नौ हज़ार रुपये से कम पेंशन मिल रही है और आप एक कर्मचारी हैं, तो अब से आपको जो पेंशन आगे मिलने वाली है वह पूरे नौ हज़ार रुपये पेंशन दी जाएगी। दोस्तों, बताया जाता है कि राज्य में ऐसे पेंशनरों की संख्या पाँच हज़ार से भी अधिक है जिन्हें अब भी न्यूनतम अगले पेंशन की जो तय राशि है, धनराशि है, वह नौ हज़ार रुपये से कम मिल रही है। लेकिन अब ऐसा नहीं होगा। अब महालेखाकार कार्यालय द्वारा न्यूनतम पेंशन नहीं दिए जाने पर आपत्ति किए जाने के बाद यह आदेश जारी किया गया है। अब जितने भी कर्मचारी हैं उन्हें सरकार नौ हजार रुपये पेंशन जारी करेगी। हर महीने उनके अकाउंट में नौ हजार रुपये पेंशन दी जाएगी। तो ये थी आपके लिए महत्वपूर्ण जानकारी। उत्तर प्रदेश की जानकारी आप प्राप्त कर रहे हैं। उत्तर प्रदेश सरकार द्वारा यह जबरदस्त फैसला लिया गया है। आई होप आपको जानकारी अच्छी लगी होगी। आपसे हम निवेदन करते हैं कि अगर आपने अभी तक वीडियो को लाइक नहीं किया तो वीडियो को लाइक कर दीजिए और ज़्यादा से ज़्यादा वीडियो को शेयर करिएगा। चैनल पर आप पहली बार आए हैं तो Yojana Online 4u चैनल को आप जरूर सब्सक्राइब कर लीजिएगा। देखिए, आपको बताना चाहेंगे कि इस चैनल के माध्यम से जो भी आपको जानकारी दी जाएगी वह सही समय पर सही सटीक जानकारी दी जाएगी। जो भी हमें राज्य सरकार द्वारा या फिर केंद्र सरकार द्वारा जानकारी मिलती है वह हम आप तक पहुंचाते हैं। आई होप आपको जानकारी अच्छी लगी होगी। मिलते हैं आपको नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद, जय भारत।